Hello friends, Abhiyaan Civil Services के प्लेटफॉर्म पे आपका एक वार्म welcome है। My name is Alok Singh और आज हम द हिंदू के एडिटोरियल डिस्कशन की सीरीज़ में एक नेक्स्ट टॉपिक लेके आए हैं जो कि इंडिया में कॉरपोरेट सेक्टर के रोल uh, पे एम्फसाइज करता है, which is headed as why India's INC is not taking a Hanuman leap. Of a recent जो है finance minister of India Nirmala Sitharaman ने जो है एक रेड फ्लैगिंग की है कि despite all measures, despite all positive efforts taken by the government, corporate sector जो है अपना लीड रोल नहीं ले पाया है। तो उन्होंने ये बोला है कि कॉरपोरेट सेक्टर को जो है जैसे हनुमान को उनकी शक्ति के लिए बताया गया था कि उनके पास क्या पावर्स हैं, वैसी ऐसी कोई रिक्वायरमेंट तो नहीं है कि हमें कॉरपोरेट सेक्टर को भी बताने की ज़रूरत पड़े कि what the corporate sector needs to do. अब ये हनुमान का जो है उन्होंने मेटाफोरिक रेफरेंस दिया है, तो आपको जो है एक रिलीजियस माइथोलॉजी पे मैं हनुमान की भी स्टोरी बता ही देता हूँ। ऐसा रामायण में माना गया था कि जब आ, बाल हनुमान जो थे वायुपुत्र हैं बोले जाते हैं, तो जब ये बचपन में छोटे थे तो इनके पास काफ़ी पावर्स थी कि ये कहीं भी मूव कर सकते थे। और आ, ऐसा क्या हुआ कि इनको भूख लगी हुई थी, he was bit hungry in his childhood days, तो उन्होंने जो है एक उगते हुए सूरज को ऐसा फ्रूट समझ लिया कि एक फल है और उन्हें भूख लगी थी, तो वो हवा में उड़ते हुए इस सूरज को निगलने के लिए निकल गए, जिससे क्या हुआ कि पूरे जो है यूनिवर्स में अंधेरा छा गया। और इस चीज़ को रोकने के लिए भगवान इंद्र जो है इंटरवीन करते हैं और अपने वज्र से जो है भगवान हनुमान के जो है ऊपर वज्र से जो है अटैक करते हैं, जिससे उनके चेहरे पे चोट लग जाती है और वो गिर जाते हैं। लेकिन हनुमान फिर भी नहीं मानते और अपनी एक्टिविटी को जो है मतलब ऐसे नोटोरियस एक्टिविटी करते रहते हैं। तो वहाँ के ऋषि मुनियों ने जो है उन्हें श्राप दिया कि हनुमान की शक्तियाँ तब तक हनुमान को नहीं याद रहेंगी जब तक उन्हें कोई बताएगा नहीं, उनको कोई याद नहीं दिलाएगा कि हे हनुमान आपकी क्या पावर्स हैं, तब तक जो है हनुमान को पता नहीं रहेगा। तो ये एक आम वानर की तरह जो अपना जीवन व्यतीत करेंगे। लेकिन जैसे ही हनुमान बड़े होते हैं, रामायण की कथा में आपने सुना होगा कि भगवान राम को वनवास मिलता है और फिर वो पर्वतों में आते हैं और रावण जो है सीता का किडना हरण करके लंका में लेके जाते हैं। तो भगवान राम जो है सुग्रीव की सेना से मदद मांगते हैं सीता मैया की खोज में, और जिसमें हनुमान जो उनके लीड रोल रह रोल प्लेयर सर्व करते हैं। आप जानते हो कि कैसे वो लंका के ये समुद्र जो है क्रॉस करके श्रीलंका में जाते हैं। तो हनुमान को ये चीज़ पता नहीं रहती है कि उनके पास ऐसी शक्ति है कि वो हवा में उड़ के जो है इस समुद्र, इतने विशाल समुद्र को क्रॉस करके जाएंगे। तो जामवंत का कैरेक्टर आपने रामायण में सुना ही होगा। जामवंत जो है हनुमान को याद दिलाते हैं कि हे हनुमान, तुम एक वायुपुत्र हो और तुम्हारे अंदर ये असीम शक्तियां हैं और तुम ऐसी आ, इस समुद्र को जो है अपने निश्चितता से जो है क्रॉस कर सकते हो। तो फिर हनुमान को जब अपनी शक्तियों का पता चलता है तो वो लंका क्रॉस करके जाते हैं और बाकी की कहानी आप जानते हुए कैसे वो सीता मैया का पता लगाते हैं और लंका दहन करके आते हैं।
तो ये सारा कुछ है। इसी परप्लेक्स में जो है निर्मला सीतारमन ने जो है कॉरपोरेट सेक्टर को ऐसा मेटाफर, मतलब हनुमान को ऐसा metaphor for the corporate sector use किया है कि कॉर्पोरेट कॉर्पोरेट सेक्टर भी इंडियन इकोनॉमी का हनुमान ही है, लेकिन उसे अपनी शक्तियों का पता नहीं है कि वो क्या कर सकता है जिससे इंडिया की इकोनॉमी अपलिफ्ट हो सके। इसलिए क्या ऐसी ज़रूरत है कि उन्हें बताया जाए, हनुमान के जैसा याद दिलाया जाए। तो ये सारा कुछ ब्रीफली हनुमान से रिलेटेड है। होप आपको ये स्टोरी अच्छी लगी होगी। अब देखते हैं ये न्यूज़ में क्यों है। जैसा मैंने बताया कि Nirmala Sitharaman right flagged concerns about the sluggish corporate investment despite the government's business friendly stance, including a reduction in the corporate tax. Of a recent कई सालों से जो है आप देख रहे होगे, right from two to three years government has been taking lot of steps. Government बहुत सारे स्टेप ले रही है ताकि ease of doing business India में इंप्रूव हो सके, बिजनेस एक्टिविटी इंप्रूव हो सके। और इस चीज़ को इंसेंटिवाइज करने के लिए उन्होंने जो है कॉर्पोरेट सेक्टर के जो टैक्सेज है ना उनको भी काफ़ी रिड्यूस कर दिया है। पहले इनिशियली थर्टी परसेंट जो था एग्जिस्टिंग कंपनीज के लिए टैक्स, अब वो ट्वेंटी टू परसेंट कर दिया है। इनिशियली जो companies new manufacturing companies establish होती थी उनमें थोड़ा कम टैक्स होता था, अराउंड ट्वेंटी फाइव परसेंट होता था, उसको और लो करके फिफ्टीन परसेंट कर दिया है ताकि less amount of corporate taxes India में रहो और इंडियन कंपनीज जो इंसेंटिवाइज हो अपनी बिजनेस एक्टिविटी को परस्यू करने के लिए। लेकिन ये सारी एक्टिविटी और सारा कुछ एफर्ट लेने के बाद भी कोई अभी इकोनॉमी पे उतना पॉजिटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ा है। तो this is all Nirmala Sitharaman ने जो है इस पे जो है अपना एक व्यू रखा है। अब मैं आपको एक ब्रीफ बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन दे देता हूँ कि जो हम फर्दर आर्टिकल डिस्कस करने वाले हैं उस पर एक होता है ना, उसकी एक बैकग्राउंडिंग बिल्ड करते हैं। तो इंडिया की इकोनॉमी जो है ना एक बाइसिकल की तरह है, राइट। अब ये समझ लो, sorry for the glitch, it's not diagram. ये बाइसिकल है और टू व्हीलर बाइसिकल है, राइट। इकोनॉमी को आप समझ लो एक बाइसिकल की तरह या एक बाइक की तरह, जिसमें एक पहिया जो है वो गवर्नमेंट सेक्टर का है और दूसरा पहिया जो है प्राइवेट सेक्टर का है, राइट। और इन दोनों पहियों का प्रॉपर होना, वेल मेंटेन्ड होना इस बाइसिकल की रनिंग के लिए और मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के लिए बहुत ही क्रूशियल है। अगर कोई भी पहिया की एयर प्रेशर गड़बड़ हुई या पंचरिंग हुई तो पूरी की पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है स्लम्प हो जाती है, राइट। आप सोचो कि आप साइकिल राइड कर रहे हो, ठीक है, and both the tyres are, दोनों टायर्स में जो एयर प्रेशर बढ़िया है, एवरीथिंग is good, तो ये साइकिल बहुत स्मूथली रन करती है, राइट। अब किसी भी टायर में एयर प्रेशर कम हो जाए तो साइकिल की स्पीड बहुत धीरे हो जाती है, राइट, और दूसरे टायर पे भी प्रेशर पड़ने लग जाता है। तो उसमें क्या होता है कि दू, दूसरे सेक्टर पर, जैसे अभी मान लो प्राइवेट सेक्टर अगर लो एक्टिविटी परफॉर्म कर रहा है तो गवर्नमेंट सेक्टर पर प्रेशर पड़ेगा ही पड़ेगा। और दूसरा एक रूल होता है, मान लो आप साइकिल चला रहे हो, लो प्रेशर के बिसाइड पर अगर साइकिल का टायर ही पंचर हो जाए, राइट, और अगर आपको पता है कि एक हाफ अ किलोमीटर के रेंज के बाद एक साइकिल रिपेयर शॉप है जहाँ पे मैं साइकिल लेके जाऊंगा और साइकिल रिपेयर हो जाएगी, you are optimistic about that, ठीक है। तो अब क्या होता है, दूसरे टायर की भरोसे जो है ना, इस आइदर छोटे होते तो चला के ही चले जाते, या फिर you know आप ऐसे जो है उसको कैरी करके जो है साइकिल की शॉप तक ले जाते हो, और इसमें जो है ये एक टायर जो है आपको असिस्ट कर रहा होता है क्योंकि ये नॉर्मल फंक्शनिंग कर रहा है। वैसे ही हमारी कंट्री की इकोनॉमिक हेल्थ होती है, राइट right? कभी सिचुएशन जब नॉर्मल होती है, दोनों टायर्स प्रॉपर फंक्शन कर रहे हैं, तो एक स्मूथ इकोनॉमिक रनिंग होती है। लेकिन अगर कुछ एडवर्स सिचुएशन आ जाए, जैसे इकोनॉमिक शॉक आ जाए, रिसेशन आ जाए, या फिर जीएसटी इंप्लीमेंटेशन आपने देखा, रिसेंट में कोविड जैसा फिनोमिना देखा, इस टायर का ना एयर प्रेशर इन एक्टिविटीज़ की वजह से जो कम हो गया था, यानी कि private sector was performing at a lower potential of it, जो भी उनका पोटेंशियल है उसके लोअर कैलिबर पे काम कर रही थी। तो उसमें जो है गवर्नमेंट सेक्टर इंटरवीन करती है, बहुत सारे फाइनेंशियल इंसेंटिव्स देती है, बहुत सारे लोन क्रेडिट और ऐसे डिसबर्सल करती है कि उनको पता है कि हाफ अ किलोमीटर बाद जो है अगर मैं ऐसा कुछ करूंगी तो साइकिल के रिपेयर के शॉप पे जाके साइकिल सही हो जाएगी। तो government sector is also optimistic कि अगर मैं प्राइवेट सेक्टर पर टैक्स कंसेशन दे रही हूँ, if I am providing tax concession to this private sector, economically incentivise कर रही हूँ, तो थोड़े टाइम बाद जो है ये टायर ना अपने आप जो प्राइवेट सेक्टर है वो इम्प्रूव हो जाएगा, राइट। तो ऐसा ऑप्टिमिज्म होता है और this is why very crucial कि ये दोनों टायर्स पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर जो है बहुत ही स्मूथली रन करे, क्योंकि गवर्नमेंट की अपने लिमिटेशंस हैं, उनके अपने पोटेंशियल्स हैं। गवर्नमेंट जो है at a larger marginalise section के लिए आप काम करती है, प्राइवेट सेक्टर जो है ऑल दो जो मोटिव ऑफ प्रॉफिट अर्न करता है पर उनके पास अपनी एक्सपर्टीज़ है। तो एक कंट्री की इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए इन दोनों सेक्टर्स का जो है एक कॉम्प्लीमेंट्री रोल बहुत क्रूशियल हो जाता है, ताकि अगर एक की डिफिशियंसी जो है दूसरा जो उसको फिलअप करके उसको एफिशिएंट बना सके, राइट। तो इससे जो है आपकी बाइसिकल ऑफ the economy जो है इंडिया की वो स्मूथली फंक्शन कर सकती है। तो this is all about की एक बी ब्रीफ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन है। और जैसा मैंने डिस्कस किया था कि गवर्नमेंट ने कुछ स्टेप्स लिए थे जिसमें कॉर्पोरेट टैक्स उन्होंने रिड्यूस करके जो है थर्टी परसेंट से ट्वेंटी टू परसेंट कर दिया, न्यू मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से उनका जो है टैक्स रेट ट्वेंटी फाइव परसेंट से रिड्यूस करके फिफ्टीन परसेंट कर दिया। डिस्पाइट that मतलब इतना असेसमेंट के बाद भी अभी भी जो है आ, मतलब ऐसा कुछ पॉजिटिव सिनेरियो या पॉजिटिव इफेक्ट प्राइवेट सेक्टर की तरफ से नहीं देखा गया। अभी भी जो private sector in Indian economy का इंडियन इकोनॉमी में इन्वेस्टमेंट रेट है प्राइवेट सेक्टर को क्वाइट लो ही है, अभी उतना ऑप्टिमिज्म नहीं शो किया है। तो एक क्वेश्चनेबल मार्क है कि what has been the reason. तो इस टॉपिक में हम फर्दर इस चीज़ को डिस्कस करेंगे और सिर्फ आज के ही पर्सपेक्टिव नहीं, पिछले दस साल के जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ रही हैं उस पर भी एम्फसाइज करेंगे कि पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर का क्या रोल रहा है, कब पब्लिक सेक्टर ने जो प्राइवेट सेक्टर को असिस्ट किया है, राइट। तो जो एडिटर हैं उन्होंने जो है एनालॉजी विथ हनुमान जो है ऐसा मतलब बोला है कि इट्स नॉट राइट. हनुमान और कॉरपोरेट सेक्टर का कंपैरिजन जो है सही नहीं है। हनुमान जो थे भगवान राम की जो सर्विस में सेल्फलेसली थे, उनका कुछ अपना मोटिव नहीं था, वो एक सेल्फलेस मोटिव से भगवान राम की जो है हेल्प कर रहे थे। और अगर भगवान राम की हेल्प में अगर उनकी जान भी मांगी जाती तो हनुमान कहीं ना कहीं अपनी जान दे देते। लेकिन प्राइवेट सेक्टर जो कॉरपोरेट रन करते हैं वो सोल मोटिव जो उनका होता है प्राइवेट प्रॉफिट एक्सपेक्टेशन होता है, वो सोल मोटिव से काम कर रहे होते हैं कि हमको प्रॉफिट अर्न करना। उनकी कोई भी ऐसे सर्विस ओरिएंटेशन मोटिव नहीं रहता है कि हमें मतलब ऐसे ना जनहित में ये काम करना है, पैसा कमाना है, that is a sole motive. और उनके अंदर रिस्क, भगवान हनुमान जो तो थे वो अपनी जान देने के लिए भी तैयार थे, लेकिन कॉर्पोरेट सेक्टर जो होता है उनके अंदर में रिस्क एपेटाइट बहुत लो होता है। तो अगर कुछ भी ऐसा नेगेटिव सिनेरियो हुआ तो सबसे पहले वो अपना जो है हाथ विड्रॉ कर लेते हैं कि we are not going to invest in this, अगर हम इन्वेस्ट करेंगे तो दैट्स अ प्रोबेबिलिटी कि हमारा पैसा जो डूब सकता है। तो इसीलिए वो जो राइटर है उन्होंने बोला कि हनुमान और जो है प्राइवेट सेक्टर को जो वी कांट कंपेयर, राइट। तो this is all about this. अब ऑल्दो एडिट जो आर्टिकल में आपका कुछ ऐसा मेंशनिंग नहीं है, पर आपकी एक अंडरस्टैंडिंग के लिए ये पिछले 10 साल की इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी कि जीडीपी का ग्राफ है which I am going to represent, और ये काफ़ी ना इंफॉर्मेटिव है। सिर्फ इन दो ग्राफ से मैं आपको हाफ एन आवर आवर का लेक्चर दे सकता हूँ, but I am not going to do do that, don't worry about that. But एक प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग मैं आपके बिल्ड करता हूँ कि जो भी आप नंबर्स देख रहे हो ना, राइट, 2004 में जो है यूपीए की गवर्नमेंट आती है, that is Manmohan Singh led, उसको यूपीए वन हम बोलते हैं, ठीक है। प्रियर टू 99 से 2003 तक अटल बिहारी की गवर्नमेंट रहती है और उनकी फिर गवर्नमेंट जाने के बाद जो है यूपीए वन की गवर्नमेंट आती है। और जैसे ही वो आ, 2004 में आ, अपना ऑफिस रेज्यूम करते हैं तो 2007-8 you can see it here, वहाँ इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ है वो अराउंड 9.3% थी। It was nearing to 10% GDP growth and one of the fastest growing economy of the world India consider होने वाली थी कि चाइना को भी पीछे छोड़कर डबल डिजिट ग्रोथ से जो है इंडिया रन करेगी। लेकिन अब देखो ऐसा हुआ क्या कि ये जो आप ग्रोथ देख रहे हो, you know, sorry for this, the growth you are seeing in uh, 2007-8, it has fallen down to 6.7% in 2008-9। अब ये इंडिया की जीडीपी ग्रोथ जो है 6.7% क्यों जो है फॉल करके हो गई? तो you would have heard of, आपने सुना होगा कि 2008 में जो है ग्लोबली जो है रेसेशन, ग्रेट रेसेशन क्राइसिस आता है। होता है क्या है कि यूएस के कुछ बैंक्स होते हैं, लेमन ब्रदर्स एंड ऑल, इन्होंने जो चीपर रेट पे मार्केट में जो है लोन और पैसा प्रोवाइड किया, पर इनकी रिकवरी नहीं हो पाई और पूरा जो बैंकिंग सिस्टम ठप हो गया। और यूएस की इकोनॉमी ग्लोबली सारे कंट्रीज से ही लिंक्ड है। अब डॉलराइजेशन का कंसेप्ट आपने सुन, सुना होगा कि हर एक major major of the economies of the world they are connected. Global globalization के बाद मेजर ऑफ द कंट्रीज की इकोनॉमी एक दूसरे से कनेक्टेड रहती है। तो किसी भी वर्ल्ड के हिस्से में अगर इकोनॉमिक शॉक लगता है तो उसका रिपल इफेक्ट बाकी इकोनॉमीज पर भी पड़ते हैं। तो 2008-9 में जो ना इकोनॉमिक रिसेशन आने की वजह से जो है इंडिया की जीडीपी ग्रोथ 6.7% हो जाती है। ऑल्दो वर्ल्ड के अदर कंट्रीज में एक बहुत नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट हुआ था और इंडिया वाज फार प्रिविलेज कि उसके बिसाइड भी तब भी 6.7% इन्होंने ग्रोथ रजिस्टर किया था and it's considered you know really good. और ऐसा बोला जाता है कि इंडिया लार्जली जो है इससे इम्यून थी रिसेशन से। अब उस इम्यूनिटी का रीज़न क्या मैं आपको बताता हूँ, you would never know this. China जो है, चाइना जैसी इकोनॉमी जो है एक्सपोर्ट ड्रिवन है, राइट। चाइना मैन्युफैक्चरिंग हब है, एक्सपोर्ट करती है और बाकी कंट्रीज़ में बेचती है। तो अगर कहीं भी बाकी कंट्रीज़ में अगर इकोनॉमिक शॉक होता तो इनकी परचेजिंग पावर लो हो जाती है, तो China can't export this goods to these countries, तो इनकी इकोनॉमिक एक्टिविटी चाइना की भी लो हो जाएगी। लेकिन इंडिया के केस में जो इंडिया की इकोनॉमी है ना, वो डोमेस्टिक ड्रिवन है, राइट। यहाँ का पब्लिक कंजम्पशन ही इतना ज़्यादा हाई है कि यहाँ की डोमेस्टिक कंजम्पशन थे यहाँ की इकोनॉमिक रन इकोनॉमिक रन करती है। तो रेदर देन ग्लोबल सिनेरियो पे क्या you know economic shocks हो रहे हैं, उनका लीस्ट इम्पैक्ट मतलब मिनिमलिस्टिक इम्पैक्ट होता है। ऑल्दो इम्पैक्ट तो था ही इंडिया पे, मिनिमलिस्टिक इम्पैक्ट था। तो ऑल बिकॉज ऑफ इंडिया की इकोनॉमी के लिए जो है डोमेस्टिकली ड्रिवन थी, डोमेस्टिकली कंजम्पशन ड्रिवन इकोनॉमी थी, तो uh, जो है ग्लोबल रिसेशन का इम्पैक्ट इंडिया में इतना नहीं पड़ा था। And despite all that India ने जो है उस टाइम पे 6.7% का जो है ग्रोथ रजिस्टर किया था। अब आप देख रहे हो कि जो इंडिया की इकोनॉमी है फिर से जंप अप करती है इन 2009-10 और 8.6% का जो ग्रोथ रजिस्टर करती है। अब अचानक से क्या हो जाएगा कि इकोनॉमिक शॉक है और फिर जो है रजिस्टरिंग हो जाएगा, तो होता है क्या कि रिसेशन में इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ लो हो जाती हैं, लोगों की परचेजिंग पावर खत्म हो जाती है, जॉब चली जाती है, सारा बिजनेस ठप होने लग जाता है, जिसमें प्राइवेट सेक्टर का जो है ना लीस्ट रोल हो जाता है। तो आपने सुना होगा 1929 के अराउंड में ग्लोबल स्टेज में वर्ल्ड वॉर वन के बाद जो है एक ग्रेट इकोनॉमिक रिसेशन बोला था, you know recession of the recession उसको बोला जाता है। तो उस टाइम पे जॉन मेनार्ड कीन्स थे, उन्होंने एक कंसेप्ट दिया था फिजिकल स्टिमुलस का, जब ऐसी कोई कंडीशन आए ना तो गवर्नमेंट को जो है बहुत सारा फिजिकल स्टिमुलस देना चाहिए, मतलब खूब सारा पैसा जो है मार्केट में फ्लड कर देना चाहिए ताकि मार्केट की लिक्विडिटी बढ़ जाए और कंजम्पशन लोगों का बढ़ जाए। People would be more inclined to our consumption, और जब कंजम्पशन बढ़ेगा तो डिमांड बढ़ेगा और डिमांड बढ़ेगा तो कंट्री की इकोनॉमिक एक्टिविटी बूस्ट अप होगी। And that led to the growth around फिर से nine percent, nine point, eight point six percent का जो ग्रोथ रजिस्टर किया था। और इसने गवर्नमेंट में जो अपनी खुद की बहुत सारी गवर्नमेंट स्कीम चलाई, जिसमें आप देखते हो मनरेगा जैसी स्कीम उसी टाइम पे शुरू हुई थी, रोड का कंस्ट्रक्शन शुरू बहुत मास लेवल पे होता और बहुत सारी ऐसी जो है social security schemes along with public investment, बहुत सारे मतलब ऐसे एक्टिविटी गवर्नमेंट परस्यू कर रही थी ताकि मार्केट में जो है कंजम्पशन बिहेवियर जो है प्रमोट हो सके, राइट। तो this has been the role in back then in two thousand eight, two thousand nine and ten, right. फिर जो है आ, क्योंकि अब स्टिमुलस गवर्नमेंट दे रही है, more and more market is flowing in the economy, तो अगले साल भी एक positive GDP growth of around 9.3% जो है इंडिया रजिस्टर करती है, राइट।
9.3 परसेंट जो है 2010-11 में रजिस्टर करती है, लेकिन फिर से आप देख रहे हो this graph is going down 6.2 percent. तो ये सिर्फ डोमेस्टिक फिनोमेना से रिलेटेड ये डाउनफॉल नहीं होता है। बैक स्टेज में मैं आपको दिखाऊं कि अरब वर्ल्ड में जो है आपका सोर्स ऑफ क्रूड ऑयल है, आप जानते हो कि हम majority of the crude oil Arab से ही इंपोर्ट कराते हैं। अरब वर्ल्ड में जो है अरब स्प्रिंग आपने सुना होगा, almost in every next country जो है टर्मोइल चल रही थी, जो कि आपकी क्रूड ऑयल की फ्लो में ना हैम्परिंग हो जाती है। सीरिया में आपने देखा होगा बशर अल असद का रेजिम था और मोनार्किकल रेजिम था जिसका डाउनफॉल होता है, यूएस इन्वेड कर देता है वहाँ पे, रशिया और सारा सबकी फाइटिंग शुरू हो जाती है 2012-13 के अराउंड में। तो that led to the rise in the crude oil prices. और गवर्नमेंट ने ऑलरेडी जो है इकोनॉमिक एक्टिविटी को बूस्ट करने के लिए बहुत सारे टैक्सेशन रिफॉर्म्स लिए थे, हर जगह टैक्स को जो है लो कर दिया था, राइट, कि आ, आपकी जो है कोई भी चीज़ करो उस पर मिनिमलिस्टिक टैक्स था ताकि प्राइवेट सेक्टर पे इंसेंटिवाइज हो कि उसको कम से कम टैक्स देना पड़ेगा और you know that leads to the greater scope for the economic activity. लेकिन ये क्रूड ऑयल और इन सब चीज़ों के प्राइसेस के बढ़ने की वजह से जो है यहाँ पे 6.2 परसेंट का आप इकोनॉमिक जो है ग्रोथ देखते हो, और ये आपका जो ग्राफ गिरता ही जा रहा है क्योंकि जो ग्लोबल स्टेज पे एक तो सीरियन वॉर चल रहा था, क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ रहे थे, और जो यूएसए ने भी अपना फिजिकल स्टिमुलस इस रेसेशन के बाद दिया था, टेपर टैंट्रम, वहाँ की जो फिजिकल फेडरल रिजर्व है, सेंट्रल बैंक ऑफ यूएसए, उन्होंने अपने जो इंटरेस्ट रेट टाइटनिंग शुरू कर दी थी। जो अभी भी आप देख रहे हो कि इंडिया की करेंसी रेट जो अराउंड एटी रुपीज़ है, ये 2013 में भी जब फेडरल रिजर्व में अपना इंटरेस्ट रेट हाई किया था तो इंडिया से इन्वेस्टमेंट भाग के वापस फिर जो है यूएसए में जाने लगा, तो इससे स्टॉक मार्केट डाउनफॉल हुआ। अब इस पे एक फन फैक्ट मैं आपको बताता हूँ विजय माल्या के बारे में। गवर्नमेंट ने हर जगह टैक्सेशन कम किया, हर एक सेक्टर में टैक्स कम किया, ऑल्दो क्रूड ऑयल के प्राइसेस कम हो रहे थे पर एंड ऑन कंज्यूमर में जो है ट्रांसफर नहीं कर रही थी। अब आता है किंगफिशर का रोल, विजय माल्या। अब किसी भी कंट्री की इकोनॉमिक डेवलपमेंट में वहाँ के इंडस्ट्रियलिस्ट का होना बहुत क्रूशियल है। They play a leading role in the functioning of the economy. लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप और बिजनेस जो है ना रिस्क से भरा हुआ है, it's quite double edged sword. आज आप प्रॉफिट में हो तो कल नुकसान में भी जा सकते हो। और ये जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, ऐसा तो है नहीं कि इनके घर पे पैसा पड़ा हुआ है and they are investing in the business. They have to take, वो मार्केट से पैसा उठाते हैं, अब वो बैंक से लोन लेंगे और इस सेंस के ऑप्टिमिज्म में रहते हैं कि सर्टेन सेंस में इकोनॉमिक ग्रोथ अप होगी ही होगी और उनका धंधा पिक करेगा। और मेजॉरिटी ऑफ द कंपनीज के साथ इस टाइम पे हुआ ही भी ये हुआ कि गवर्नमेंट ने जो है चीपर रेट पे जो लोन प्रोवाइड करना शुरू किया, टैक्स को कम कर दिया, तो बिजनेस एक्टिविटी बूम शुरू हो गया। लेकिन किंगफिशर का क्यों दुर्भाग्य चालू हो गया? इसमें क्या हुआ कि बिसाइड्स ऑल द सेक्टर जो आपकी फ्लाइट में एविएशन टर्बाइन फ्यूल्स यूज होती हैं, राइट। आपने सुना होगा जो it's not petrol diesel rather than aviation turbine fuels, इनका रेट लो नहीं हुआ था। बाकी चीज़ों का तो रेट लो हो गया था बट एविएशन टर्बाइन फ्यूल का रेट लो नहीं हुआ था। और ग्लोबल स्टेज पे ऑलरेडी इकोनॉमिक एक्टिविटी लो हो ही रही थी, बिजनेस कम था, लोगों का मोबिलिटी लो थी। अब जिसके पास पैसा नहीं होगा, जिसके पास ऑलरेडी इनिशियली पैसा था वो तो फ्लाइट से ट्रैवल कर रहा था, लेकिन अब जॉब चली गई तो भाई फ्लाइट से कैसे ट्रैवल करेगा, राइट। तो क्या हुआ कि अब बिजनेस भी नहीं पिक कर रहा है, तो ये फ्लाइट का जो फ्लाइट चार्जेस है वो भी मीट आउट नहीं हो पा रहे हैं। तो विजय माल्या के साथ क्या हुआ ना कि दोनों साइड से पिट गए। एक तो बैंक से इन्होंने लोन उठाया उठाया कि जो है हम चलो इस इकोनॉमिक क्राइसिस से जो है उभर पाएंगे, राइट। एक तरफ तो जो है इनका एविएशन टर्बाइन फ्यूल का कॉस्ट हाई था, तो इनको हायर कॉस्ट पे फ्यूल पर परचेज करना पड़ता था। और दूसरा जो इनकी इकोनॉमिक एक्टिविटी भी लो हो रही थी, क्योंकि लोग कम से कम प्लेन से जो है ट्रैवल कर रहे थे, तो कम से कम ट्रैवल करेंगे तो इनकी बिजनेस की एक्टिविटी भी लो होगी, राइट। अब बिजनेस एक्टिविटी लो होगी तो प्रॉफिट का जो मार्जिन है वो भी इनका कम होता जाएगा, राइट। अब बिजनेस कम होता जाएगा तो दोनों साइड से जो इनकी प्रोबेबिलिटी थी, इन्होंने बैंक से लोन उठाया था कि I will pay at certain time of later, वो इस पोजीशन में ही होते हैं, तो इनका जो बिजनेस प्लेन का जो है किंगफिशर एयरलाइंस का वो हो जाता है ठप, and that led to the demolishing of Vijay Mallya's empire. एक बहुत crucial factor. Other side of the story हम सुनेंगे ना तो इट्स क्वाइट इकोनॉमिक फैक्टर कि मतलब he was quite no unfortunate, उनके साथ फॉर्चून नहीं था, क्योंकि हर एक इकोनॉमिक एक्टिविटी कोई भी इंडस्ट्रियलिस्ट लेता है, लोन लेता है मार्केट से कि हाँ चलो एक सर्टेन स्टेज पे जो इकोनॉमिक एक्टिविटी बूम होगी, मार्केट में कंजम्पशन बढ़ेगा और हमारी जो है धंधा पिक करेगा। लेकिन विजय माल्या के साथ ऐसा नहीं हुआ और you know rates आपके बढ़ते ही गए, फ्लाइट फ्लाइट के रेट जो बढ़ते गए, and there was two causes, एक तो हायर फ्यूल कॉस्ट, दूसरा वीकर रुपी। और ये विजय माल्या के कंट्रोल में तो है नहीं कि फ्यूल का कॉस्ट वो कंट्रोल कर लेंगे या कंट्री की जो है इकोनॉमी का जो rupee as compare to dollar वो इम्प्रूव कर पाएँ। और तीसरा फैक्टर मोर और लेस उनके कंट्रोल में था, fierce competition, peer group, SpiceJet और ऐसे बहुत सारे एयरलाइंस जो फंक्शन कर रही थी, and that led to the fall of Kingfisher Airlines. तो देख सकते हो कि कैसा ये चार्ट जो है कितनी सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ डोमेस्टिकली और इंटरनेशनल लेवल पे इंडिया की इकोनॉमी कैसे उस टाइम पे फंक्शन की। तो ये सारा कुछ 2014 तक तो जहाँ यूपीए का रेजिम था, राइट, कांग्रेस का रेजिम था। अब 2014 में जो है एनडीए वन की गवर्नमेंट आती है, नरेंद्र मोदी मोदी लेड गवर्नमेंट आती है। ये डाटा आप देखो सीएसओ से, सेंट्रल स्टैटिस्टिक ऑफिस से रिलीज़ किया गया था और बेस ईयर उस टाइम पे 2004-5 ये लोग कंसिडर करते थे। फिर बीजेपी की गवर्नमेंट आई, उन्होंने जीडीपी सीरीज़ का रिवीजन किया और जो बेस ईयर 2011-12 है, और ये डाटा जो है आपका ministry of statistics and programme implementation द्वारा है। तो आप इनिशियली जो देख रहे हो कि दोनों में एनोमली है, and this is the reason why ऐसा कुछ आप देख रहे हो कि 2013-14 में यहाँ 4.7% का जीडीपी ग्रोथ दिखा रहा है, but here it is showing 6.4% because BJP आके जो है जीडीपी सीरीज रिवाइज करती है और, और भी चीज़ों को जो है जीडीपी कैलकुलेशन में you know और भी बास्केट ऑफ द जो फंक्शनैलिटीज़ उनको जो है uh, इसमें लेके आती है, तो जिससे जो है ये आप नंबर्स काफ़ी ज़्यादा दिखते हैं। तो जब बीजेपी की गवर्नमेंट आती है ना, और उससे पहले मैं ये भी बता दूं कि 2011-12 में आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे भी फिनोमिना डोमेस्टिकली चल रहे थे, जैसे कोल ब्लॉक एलोकेशन में करप्शन, 2G spectrum पे करप्शन का बहुत सारा कांग्रेस पे ब्लेम लग रहा था। उसी टाइम पे अन्ना मूवमेंट भी शुरू हुआ था, जो कि आम आदमी पार्टी का जो है आपने देखा होगा दिल्ली में रामलीला मैदान, और यहाँ पे I was also college student back then, तो मैं भी उन इकोनॉमिक एक्टिविटी मतलब इन जो स्ट्राइक्स और you know movement में I was part of the incident, I can still remember that. तो ये सारा कुछ कांग्रेस के अगेंस्ट में, क्योंकि महंगाई बढ़ रही थी, इन्फ्लेशन वाज राइजिंग, एलपीजी का दाम बहुत ज़्यादा बढ़ता जा रहा था, पेट्रोलियम का दाम बहुत ज़्यादा बढ़ बढ़ता जा रहा था, और कांग्रेस के अगेंस्ट में बहुत सारे नेगेटिव सेंटीमेंट्स। आप देख रहे हो कंट्री की इकोनॉमी फॉलो अप कर रही है, तो ये सारा कुछ होगा ही होगा। और इसी का बेनिफिट लेके फिर आती है मोदी की गवर्नमेंट। और नरेंद्र मोदी जब आते तो उन्होंने बहुत सारे प्रोमिसेस किए थे कि गुजरात में जैसे उन्होंने गुजरात की इकोनॉमी को अपलिफ्ट की, वैसे इंडिया के भी इकोनॉमी अपलिफ्ट करेंगे। और उनका साथ ना भगवान भी उस टाइम पे दे रहा था। जैसे ही वो लीडरशिप को रिज्यूम करते हैं तो आप देखो तो जीडीपी ग्रोथ अराउंड 7.4% चली जाती है। और उसके पीछे रीज़न क्या है कि जैसी कांग्रेस के 2012-13 के रेजिम में क्रूड ऑयल के प्राइसेस बहुत ज़्यादा हो गए थे, लेकिन फिर जो है धीरे धीरे जो क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है कम हो जाते हैं। ये 2015 का आर्टिकल से मैंने स्नैपशॉट लिया है इकोनॉमिक टाइम्स का, and see the headline, the fall in crude oil prices is perfect script that God has written for Modi government. यानी कि भगवान की देन है कि क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है आ, कम होते जा रहे हैं। जो आपका 100 डॉलर 120 डॉलर पर बैरल जो है कॉस्ट पड़ता था, वो उस टाइम पे जो है उनके 40 डॉलर के अराउंड 40 डॉलर पर बैरल ला के गिर गया था। तो कितना फिजिकल स्पेस जो है गवर्नमेंट को मिल रहा था नरेंद्र मोदी जैसी अपनी जो है you know government governance के फंक्शन को रिज्यूम करते हैं। तो आप देखो यहाँ 2014-15 में इकोनॉमी जो है इंडिया के 7.4% से ग्रो करती है, फिर 2015-16 में 8.03 8.0% करती है, 200 2016 के अराउंड 8.3% रिज्यूम करती है। यानी कि ग्राफ इकोनॉमी का अगले तीन साल में जो बढ़ता ही जाता है। और ये तब हो रहा है ना कि इन टेन्योर में आप जब देखोगे एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ बहुत लो परफॉर्म कर रही थी, राइट। तो इन्होंने जो है इकोनॉमी को ऐसे नेगेटिव पर्सपेक्टिव से एनडीए ने हैंडल किया था, पर थोड़ा बहुत मतलब you know ग्लोबल एटमॉस्फेयर पॉजिटिव होने की वजह से जो इंडिया की इकोनॉमी बेटर होने आ जाती है। फिर आता है हमारा जो सबसे इकोनॉमिक शॉक का टाइम पीरियड था वो 2006 डीमोनेटाइजेशन का। एट ऑफ नवंबर 2016 को आप देखते हो कि नरेंद्र मोदी जो करेंसीज को डीमोनेटाइजेशन कर देते हैं और उसका इम्पैक्ट जो होता है थ्रू आउट द ईयर अगले एक साल की इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पे होता है। और यही नहीं, ये 8 नवंबर 2016 को जो है डीमोनेटाइजेशन होता है, वेरी नेक्स्ट डे जो है यूएस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हो रहे थे जिसमें डोनाल्ड ट्रंप और हिलेरी क्लिंटन जो कंटेस्टेंट थी, एंड वर्ल्ड वाज एक्सपेक्टिंग कि हिलेरी क्लिंटन ही जो है यूएस की प्रेसिडेंट बनेगी और स्टॉक मार्केट काफ़ी पॉजिटिव था। लेकिन द वेरी नेक्स्ट मॉर्निंग जब रिजल्ट आता है तो डोनाल्ड ट्रंप जो है इलेक्शन को जीत जाते हैं। तो उससे क्या होता है कि पूरा इकोनॉमिक शॉक जो स्टॉक मार्केट होता है ना पूरा हिल सा जाता है, उसके रिपल इफेक्ट बाकी इकोनॉमीज में भी पड़ते हैं। खैर आ, आ, जो आ, इंडिया की इकोनॉमी पे ये देख रहे हो 6.8% का 8.3 से डाउनफॉल होता है, that is all resultant of जो है डीमोनेटाइजेशन रेट जो है फॉल करता है। फिर जो है सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट गिरता ही जाता है। अब डिमोनेटाइजेशन 2016 में तो हु, हुई ही थी, लेकिन उसके फर्दर बियॉन्ड पे आप देखते हो कि नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट एक फिर से एक इकोनॉमिक रिफॉर्म लेकर आती है, जैसे जीएसटी इंप्लीमेंटेशन। और जीएसटी इंप्लीमेंटेशन जैसे ही आता है तो एक दो साल तक तो किसी को पता नहीं रहता कैसे जो बिजनेस को फंक्शन करना है, और उससे भी इकोनॉमिक एक्टिविटी गिरती है, that leads to the downfall in the GDP growth, तो 6.5% आती है। फिर सबसे बड़ा डाउनफॉल शुरू होता है 3.7% जी, जीएसटी आई। उसके बाद आता है आपका कोविड वाला फिनोमेना, लॉकडाउन शुरू हो जाता है, सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी बंद और एक नेगेटिव ग्रोथ होता है, around minus six point six percent of the economy जो है इंडिया की चली जाती है, कि नेगेटिव टेरिटरी में जो इंडिया की जीडीपी ग्रोथ हो जाती है, राइट। तो पहले से तो डाउनफॉल चल ही रहा था बैकग्राउंड में और उस पर जो है और एडवर्सल सिचुएशन जो है कोविड जैसी आ जाती है। एंड व्हाट वाज एक्सपेक्टेड कि 2021 में एक प्रोविजनल एस्टिमेट दिया गया कि 8.7% का जो है जीडीपी ग्रोथ इंडिया एस्टिमेट करेंगे, and it has shown of recently data आ चुका है, तो अराउंड जो है एक पॉजिटिव ग्रोथ जो है फिर से इकोनॉमिक एक्टिविटी रेज्यूम हो चुकी है। तो ये सारा कुछ था एक ब्रीफ बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन जो है कि एनडीए की गवर्नमेंट जो है 2014 में कांग्रेस से एक एडवर्सियल पॉइंट ऑफ व्यू से रिज्यूम करती है, यानी कि इकोनॉमिक कंडीशन सही नहीं थी उस टाइम पे जो है बीजेपी की पार्टी जो है बीजेपी जो है गवर्नेंस को रिज्यूम करती है, फिर इकोनॉमी को कैसे असिस्ट करती है। और उनका एक नारा था minimum government and maximum governance, मतलब वो मिनिमलिस्टिक गवर्नमेंट का रोल चाहते थे और ये चाहते थे कि प्राइवेट सेक्टर ज़्यादा से ज़्यादा आके जो है गवर्नेंस के स्पेस में आके काम करे और गवर्नमेंट जो है अपना रोल जो है रीडिफाइन करके सिर्फ मार्जिनलाइज सेक्शन के लिए काम करे। बट विल सी कि क्या गवर्नमेंट का ये अप्रोच सही रहा है, whether it was right in its approach, और अगर उन्होंने ऐसा कुछ प्रोविजन रखा तो क्या इकोनॉमिक इकोनॉमी जो इंडिया के राइट डायरेक्शन में गई है या नहीं गई है। तो will see further in article discussion.
तो the next point is the need for the revival of private investment for sustain growth of the economy. यानी कि प्राइवेट सेक्टर का जो नेसेसिटी है अगर किसी भी इकोनॉमी की सस्टेन ग्रोथ के लिए, वो बहुत ही क्रूशियल होती है। Will see what is this this is all about. तो जो प्राइवेट सेक्टर का अराउंड 75% ऑफ द इन्वेस्टमेंट है वो टोटल कैपिटल फॉर्मेशन, आप सोच सकते हो इंडिया की इकोनॉमी में कैपिटल फॉर्मेशन में प्राइवेट सेक्टर का 75% रोल है। तो कितनी नेसेसिटी है कि प्राइवेट सेक्टर अपने फुल ऑन पोटेंशियल पे you know function करे। जैसा मैंने बताया था कि 2014 में एनडीए की गवर्नमेंट रिज्यूम करती है और उनका एम्फेसिस जो था स्टेट ड्रिवन मॉडल से जो है ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट से अलग था। दैट आई डिस्कस की minimum government and maximum governance का जो इनका अप्रोच था कि स्टेट ही लीड फैक्टर ना हो अदर प्राइवेट सेक्टर आगे आए और जो है गवर्नमेंट में गवर्नेंस में असिस्ट असिस्ट करे। That is the minimum government private sector was expected to lead. The private capital formation last peaked in 2011-12 में ना अराउंड 32% ऑफ द जो private sector investment, and this is the peak. उसके बाद ये स्लम्प करके अराउंड 28% रफली जो है आ चुका है and it has been growing down. तो मैक्सिमम पीक जो है प्राइवेट सेक्टर कैपिटल फॉर्मेशन का 2011-12 में ही रहा है, उसके बाद ये गिरता ही रहा है और तब से कोई सक्सेस नहीं मिला, चाहे कितना भी you know फिजिकली इंसेंटिवाइज कर दिया जाए, कितनी भी इकोनॉमिक पॉलिसी ले आ जाए, इट हैज़न्ट सीन एक पॉजिटिव ग्रोथ नहीं देखा गया प्राइवेट कैपिटल फॉर्मेशन में, right. Though it has not allowed public investment to sleep, that has not been enough under circumstances. यानी कि private capital formation although low हो चुका है, तो 2011-12 में it was maximum, but साथ में जो है गवर्नमेंट ने क्या किया कि एक अपना लीडिंग एफर्ट लिया कि हम जो पब्लिक सेक्टर इन्वेस्टमेंट है ना उसको लो नहीं करेंगे, राइट। उन्होंने पब्लिक सेक्टर इन्वेस्टमेंट को जो you know आप ऊपर ही रखा, लेकिन प्राइवेट सेक्टर का तो लो रखा था। लेकिन बिसाइड्स ऑल जो भी इकोनॉमिक सिनेरियो चल रहे थे, ये भी जो रोल है कि जितना ही गवर्नमेंट कर रहे थे क्या एनफ था जो सर्कमस्टांसेस प्रिवेल कर रहे थे कि चलो ठीक है आपने पब्लिक इन्वेस्टमेंट को लो तो नहीं किया, बट इज इट कैपेबल कि इकोनॉमी को सस्टेन कर सके। अब गवर्नमेंट की खुद की अपनी कुछ आइडियोलॉजीज थी कि जैसे उन, उन्होंने प्राइवेट सेक्टर को मोटिवेट करना है और you know ऐसा कुछ इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं करनी जिस पे जो है आपकी कंट्री की इकोनॉमी बर्डन पड़ सके। उसका सबसे बड़ा एग्जांपल जो fiscal responsibility and budget management act, जो एक फिस्कल डिसिप्लिन गवर्नमेंट में बनाता है कि आप एक सर्टेन लेवल तक ही उधार ले सकते हो और अपनी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को परस्यू कर सकते हो। और इकोनॉमिक एक्टिविटी को भी ऐसे डिफाइन किया गया था कि more in the nature of capital formation और रेदर देन रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। तो जो एक टारगेट फिस्कल डेफिसिट का अराउंड 3% दिया गया था, करंट अकाउंट डेफिसिट को मिनिमलिस्टिक बनाने के लिए एफ आर बी एम एक्ट ले आया गया था। तो गवर्नमेंट भी अपने आप को रेस्ट्रिक्टेड फील कर रही थी और इट वॉज बिहेविंग कि हम इसी टारगेट को मीट आउट करेंगे और इसीलिए कुछ ज़्यादा फिस्कल स्टिमुलस या पब्लिक सेक्टर पब्लिक सेक्टर स्पेंडिंग को बढ़ा नहीं रही थी।
तो गवर्नमेंट ने क्या सही पॉलिसी फॉलो की, उसका अप्रोच सही था? ऐसा तो नहीं है कि मिसकैलकुलेशन उन्होंने किया कि जो वो सोच रहे थे वो सही है, लेकिन you know it bounce back और इकोनॉमी का ग्रोथ जो है नेगेटिव डोमेन में जाने लगा। तो will see this. What was the state of the economy then? अब उस समय इकोनॉमिक सिचुएशन क्या प्रिवेल कर रहे थे? गवर्नमेंट ने जो भी सोचा कि हम चलो पब्लिक सेक्टर स्पेंडिंग जो चल रही है तो करेंगे, लेकिन उन्होंने उसको बढ़ाया नहीं था। उनकी खुद की अपनी लिमिटेशन थी, लीगल जो है मतलब उनकी हैसल था कि F R B M act के थ्रू हमें फंक्शन करना है, प्राइवेट सेक्टर को इंसेंटिवाइज करना है, पर प्राइवेट सेक्टर आ नहीं रहा था आगे। The boom had ended by 2008। UPA की गवर्नमेंट में ग्रेट रिसेशन के टाइम आप देखते हो 9.3 मैक्सिमम जो है जीडीपी ग्रोथ 2008 में अज्यूम करती है, फिर ग्रेट रिसेशन आता है, उसके बाद फिर इकोनॉमी जो है लड़खड़ा ही रही होती है। लेकिन उस टाइम पे प्रणब मुखर्जी हमारे <coughs> जो फॉर्मर प्रेसिडेंट थे, वो फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया थे, उन्होंने कंट्री की इकोनॉमी को बहुत ज़्यादा असिस्ट किया था, राइट। उसके बाद जब एनडीए की गवर्नमेंट जो है अपना जो है लीडरशिप रिज्यूम करती है, तो उस समय upsurge in the public investment में जो है अपसर्ज एकदम ख़त्म ही हो चुका था, नेगेटिव सेंटीमेंट चल रहे थे। और मैंने जैसे बोला कि जो ऑल्दो जीडीपी ग्रोथ तो अब दिख रही थी, लेकिन एग्रीकल्चर सेक्टर भी मानसून और ये सारे कुछ एक्टिविटी सही नहीं चल रहा था, तो एग्रीकल्चर सेक्टर भी सही से काम नहीं कर रहा था। तो बैकग्राउंड में दो नेगेटिव सेंटीमेंट तो चल ही रहे थे, एक तो पब्लिक इन्वेस्टमेंट लो था, दूसरा एग्रीकल्चर एक्टिविटी जो टारगेट था ना कि आपकी 4% जो है के रेट से एग्रीकल्चर को बढ़ना चाहिए, टारगेट मीट आउट नहीं हो पा रहा था। तो इस बैकग्राउंड पे जो है नरेंद्र मोदी जो है अपना लीडरशिप रिज्यूम करते हैं, और उसी के साथ साथ जो है उससे पहले जो है ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस का जो इम्पैक्ट था ही कि ग्लोबली जो स्लो डाउन चल रहा था, 2008 का जो रिसेशन था उसका इम्पैक्ट जो है टिल 2014 और अभी भी बोल सकते हो it it has it has ripple effect up till now. और जब ग्रेटर रिसेशन हुआ तो उसकी वजह से वर्ल्ड की जो है सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी लो हो गई, जिससे क्या हुआ कि एक्सपोर्ट बंद हो गया, ऑलमोस्ट लो हो गया, इंडिया का भी एक्सपोर्ट जो ग्लोबल स्टेज पे लो हो गया। तो हर तरह से जो है इकोनॉमिक सिचुएशन नेगेटिव सीन ही बनता जा रहा था। There was no positive news और समथिंग लाइक that कि कुछ बेटर आप सुन सको, right. And these added to the slowing of the exogenous drivers of the demand. ये तीन चार फैक्टर जो हैं public sector investment, export, agriculture, ये ड्राइवर्स ऑफ द डिमांड हैं, ये इकोनॉमी को बूस्टअप करते हैं, इनकी वजह से इकोनॉमी रन करती है। और लेकिन इन्हीं का अगर लो हो जाए, अगर आपकी डिमांड ही ना हो कि you are if you are demanding कि हमें ये गुड चाहिए, तो प्राइवेट सेक्टर उसको क्यों प्रोड्यूस करेगा, राइट। जब डिमांड ही नहीं तो सप्लाई अगर ज़्यादा ये रखेंगे तो उसके प्राइजेस कम होंगे, प्राइजेस कम होंगे तो प्राइवेट सेक्टर को घाटा होगा। तो प्राइवेट सेक्टर में क्या है, एक पेसिमिज्म आ गया कि नेगेटिविटी आ गई कि मतलब इकोनॉमी इतनी पॉजिटिव नहीं है तो कुछ भी प्रोडक्शन हम करेंगे तो हमारा लॉस ही होगा। And that led to the least amount of economic activity back then, right.
Also, they would not necessarily have enthused by the possibility that the ideology of minimal government could end up public investment on hold. मतलब ऑल्दो गवर्नमेंट बोल रही थी कि हम मैक्सिमम गवर्नेंस और मिनिमम गवर्नमेंट लेके आएंगे, लेकिन प्राइवेट सेक्टर को लग रहा था ये तो मतलब they are these are politicians, they are just mere slogans, तो ऐसा कुछ तो नहीं है कि we will be all all of it together, हमको बहुत ज़्यादा असिस्मेंट मिलने वाला है। और इसकी वजह से क्या हुआ था, failing to expand aggregate demand when it was needed. Country में आप डिमांड को मतलब इंसेंटिवाइज कर ही नहीं रहे, बूस्टअप हो ही नहीं रहा है, तो you know out of nowhere कैसे इकोनॉमिक एक्टिविटी जो बूस्टअप होगी। So based on the situation in 2014, India's investors would have been fully rational in anticipating not so rosy future for the economy unless some exogenous factors were turned to favorable. यानी कि 2014 में जो भी सिचुएशन थी, जो भी नेगेटिव सिनेरियोज चल रहे थे, तो कॉर्पोरेट सेक्टर एकदम नेगेटिव था, वो कुछ एक्सपेक्टेशन नहीं होना था कि अगले कुछ सालों में जो कुछ अच्छा होगा, राइट right? तो उन, उन, कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी वो परस्यू नहीं करने वाले थे। और the government were to act decisively to energize situation through public investment. तो वो प्राइवेट सेक्टर ना वेट एंड वॉच सिचुएशन में चला गया, या तो कुछ बाहर से एक्सोजीनस फैक्टर हो, यानी क्रूड ऑयल के प्राइसेस और लो हो जाएं और ग्लोबल स्टेज पर जो डिमांड ना बढ़ जाए, राइट, ताकि एक्सपोर्ट बूस्टअप हो, तब जाके कुछ हो सकता है एक्सोजीनसली, या फिर जो है डोमेस्टिक लेवल पे गवर्नमेंट अपना पब्लिक इन्वेस्टमेंट बढ़ा दे, यानी कि government takes the leading role और पब्लिक इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट कर, करे ताकि डोमेस्टिकली जो है ना कंजम्पशन बूस्ट अप। गवर्नमेंट क्या करेगी, लोन्स के इंटरेस्ट रेट जो लो कर देगी, लोगों के पास पैसे की availability at a cheaper rate होगी, तो लोगों में क्या होगा, कंजम्पशन बिहेवियर होगा। आपको चीपर रेट पे अगर गाड़ी दी 4 लाख की कोई दे दे जो 6 लाख की गाड़ी है, या फिर मतलब आ, या समथिंग लाइक that कि एक चीपर रेट पे आपको पैसा मिल रहा है, तो आप you know motivated feel करो कि लेट्स बाई दिस. तो पब्लिक इन्वेस्टमेंट वही होता है कि गवर्नमेंट जो है इंटरवीन करती है, चीपर रेट पे लोन प्रोवाइड करती है, जिससे कि इकोनॉमिक एक्टिविटी बूस्ट हो और मार्केट में डिमांड क्रिएट हो और उसी के कंसुरेट जो सप्लाई बनाई जा सके। तो प्राइवेट सेक्टर वाज एक्सपेक्टिंग कि गवर्नमेंट कुछ ऐसा कुछ करेगी, तो क्या पब्लिक इन्वेस्टमेंट जो है स्टेप अप किया गया। Let's see that. The one leader the uh, lever the government could have pulled as it watched private investment decline was to step up public investment uh, and refused to, but it refused. तो वही जैसे मैंने बोला कि प्राइवेट सेक्टर वाज एक्सपेक्टिंग कि गवर्नमेंट जो है इंटरवीन करेगी और प्राइवेट पब्लिक इन्वेस्टमेंट जो है बूस्टअप करेगी, मतलब खुद आके जो है cheaper rate of loan provide करेगी, लेकिन अगले छः सालों में एनडीए की गवर्नमेंट ऐसा कुछ नहीं करती है। It was not lowering road rate जो है और uh, कुछ भी पब्लिक इन्वेस्टमेंट को इतना बूस्टअप नहीं करती, जितना हो रहा था उतने पे ही रन कर रही थी, राइट। तो एक नेगेटिव सिनेरियो बिल्डअप हो रहा था। लेकिन हिस्टोरिकली हमने देखा है ना कि राइट फ्रॉम पोस्ट इंडिपेंडेंस जब भी कुछ ऐसे इकोनॉमिक सिनेरियो हो कि जब इकोनॉमिक एक्टिविटी स्लम्प हो या नेगेटिव टेरिटरी में आए तो पब्लिक इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट ने बढ़ाया ही बढ़ाया। लेकिन बीजेपी की गवर्नमेंट जो एनडीए की गवर्नमेंट ने थी उससे कुछ ऐसा सीखा नहीं था।
उसका सबसे बड़ा एग्जांपल आप देख लो, नाइनटीन फिफ्टीज़ के टाइम में जब इंडिया इंडिपेंडेंट होती है तो नेहरू का एम्फेसिस हैवी इंडस्ट्रियलाइजेशन पे था कि कंपनीज बनाई जाएं और बहुत सारी पीएसयूज जो है यूएसएसआर के असेसमेंट के थ्रू इंडिया में बनाई जाती हैं। तो प्राइवेट सेक्टर का तो कोई उस समय कोई रूल रोल था ही नहीं, क्योंकि जस्ट इंडिया इंडिपेंडेंट हुई थी, राइट। तो पब्लिक सेक्टर ही backbone of the country serve कर सकती थी, तो पब्लिक इन्वेस्टमेंट इन चीज़ों में बढ़ाया गया। फिर आप बैक एंड देखते हो कि 1962 में, 65 में और 72 में इंडिया जो तीन लड़ाइयाँ लड़ चुका रहता है, तीन बार जो है इंटरनेशनली जो है अपने बॉर्डर्स पे इनकी जो है इंडिया पाकिस्तान और इंडो चाइना वॉर हो चुका रहता है, जिससे इनकी इकोनॉमिक एक्टिविटी इंडिया की बहुत क्रिपल होने लग जाती है, बहुत नेगेटिव सिनेरियो होता है। उसमें भी गवर्नमेंट इंटरवीन करती है और पब्लिक इन्वेस्टमेंट बूस्ट करती है, राइट। फिर 2000 के टाइम पे इंडो कारगिल वॉर, अटल बिहारी वाजपेयी की गवर्नमेंट थी, 1999 में इंडो कारगिल वॉर होता है, Indo sorry Indo Pakistan war होता है जिसको कारगिल वॉर बोलते हैं, ठीक है। वो भी आपकी इकोनॉमिक पे जो है नेगेटिव इंपैक्ट क्रिएट करता है, तो गवर्नमेंट बहुत सारा जो है पब्लिक इन्वेस्टमेंट बूस्टअप करती है। अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे आपने सुना होगा नो स्वर्णभुज चतुर्भुज योजना, मतलब गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जो रोड्स का डेवलपमेंट जो है अटल बिहारी वाजपेयी के टाइम पे जो है नेशनल हाईवेज का बिल्डअप किया जाता है। प्रधानमंत्री गड़म ग्राम सड़क योजना जो है इनको बिल्डअप किया जाता है कि रूरल कनेक्टिविटी बूस्ट हो, तो पब्लिक जो पब्लिक इन्वेस्टमेंट जो गवर्नमेंट के द्वारा बूस्टअप किया जाता है। लेकिन इन सारे सिनेरियो को जो देख के फिर भी जो है एनडीए की गवर्नमेंट ने कुछ ऐसा लेसन नहीं लर्न किया था, तो अपने छः साल के इनिशियल रूल में इन्होंने जो है कुछ भी पब्लिक इन्वेस्टमेंट नहीं किया था, राइट। और इसीलिए ये सारा कुछ नेगेटिव सिनेरियो बिल्डअप हो रहा है। अब रिक्वायरमेंट क्या, आगे हम क्या सीख सकते हैं कि while the Modi government has long nursed an aversion to government playing a lead role in capital formation, the experience during the pandemic seems to have draft the change of mind. यानी कि गवर्नमेंट का, मोदी गवर्नमेंट का एम्फेसिस था वही मैक्सिमम गवर्नेंस मिनिमम गवर्नमेंट और private sector lead role play करे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। तो उनको जो है सबसे बड़ा शौक तो कोविड के टाइम पे लगा। आपने देखा होगा कोविड के बाद जब इकोनॉमिक एक्टिविटी एकदम नेगेटिव में चली गई थी, माइनस सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट जैसे मैंने ग्राफ में दिखाया, तो उन्होंने 20 लाख का स्टिमुलस, 20 लाख करोड़, 20 लाख करोड़ का स्टिमुलस पैकेज अनाउंस किया पब्लिक स्पेंडिंग को बूस्ट मतलब इंसेंटिवाइज करने के लिए। और तब जाके गवर्नमेंट को जो है ऐसा वो आता है कि we should you know do this public spending. तो पैंडेमिक ही उनके लिए एक चेंज ऑफ माइंड की सिचुएशन क्रिएट होती है। और उसके बाद आता है आपका यूनियन बजट 2022, और ये एक हिस्टोरिकल बजट इसलिए बोला जाता है कि इसमें you know great quantum of money जो है कैपिटल स्पेंडिंग में दिया गया था, राइट। दो तरह की स्पेंडिंग होती है, एक कैपिटल होती है, एक रेवेन्यू होती है। कैपिटल ऐसा कि किसी चीज़ पे आप इन्वेस्ट करो उसका मल्टीप्लायर इफेक्ट हो, राइट। मतलब रोड, रेल, ब्रिजेस, एजुकेशन पे इम्पैक्ट करो कि अगर सौ रुपये आप स्पेंड कर रहे हो तो हज़ार रुपये का रेट ऑफ रिटर्न एक सर्टेन टाइम पीरियड के बाद मिलेगा। और रेवेन्यू जो होता है डे टू डे कंजम्पशन के लिए होता है, सैलरी, पेंशन, ये वो मेंटेनेंस के लिए जो आप स्पेंड करते हो तो ये कंजम्पशन बिहेवियर है, ये इकोनॉमी के लिए ज़्यादा सही नहीं होता। आप डे टू डे के लिए यूज़ करते हो, इससे लॉन्ग टर्म में कोई पॉजिटिव इंपैक्ट तो उतना नहीं पड़ता है, राइट। लेकिन गवर्नमेंट ने क्या किया 2022 के बजट में जो है एक उनका you know deviation from the path of spending, तो कैपिटल स्पेंडिंग पे जो है अपना बजट एलोकेशन नो इन्होंने इंक्रीज कर दिया। And this could have positive effect on private investment with past experience suggest that it could take time to play out. बहुत सारी स्कीम आपने देखा, पीएम गति शक्ति स्कीम शुरू की है गवर्नमेंट ने, नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन आपका हंड्रेड लाख करोड़ का जो है प्रोजेक्ट है जिसमें पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों जो है कोलेबोरेटिव वे में जो है काम करेंगे, राइट। तो गवर्नमेंट ने ऐसा रोल प्ले शुरू किया है, उनके अपने फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का जो ड्रीम है कि अचीव करना है, उसमें पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों जो है फंक्शन करेंगे। लेकिन ये जो गवर्नमेंट का रोल है ना आ, कि इतना कुछ करके वो प्राइवेट सेक्टर को असिस्ट कर रही है, वी ऑल ऑफ टुगेदर जो एक दिन में तो परस्यू नहीं होगा, एक, एक दिन में ऐसा तो अचीव होगा नहीं कि प्राइवेट सेक्टर जो है अपने आप को इंसेंटिवाइज फील करे या मोटिवेटेड फील करे कि लेट्स बिगिन। हर एक प्रोजेक्ट का एक लॉन्ग गेस्टेशन पीरियड होता है। आज एक इकोनॉमी की एक्टिविटी शुरू हो तो पाँच साल बाद, you know दो साल बाद, पाँच साल बाद जो पूरी होती है। तो इस चीज़ को जो है मतलब it's going to take time, right, time to take time to play out. So the expansion is public investment may have to sustain for long. तो पब्लिक पब्लिक के साथ प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को आपने तो मोटिवेट ही किया है कि चलो you should you know also invest, लेकिन पब्लिक इन्वेस्टमेंट भी लो नहीं करना। अगले जो है you know half a decade, पाँच छः साल तक गवर्नमेंट को एग्रेसिवली जो है पब्लिक स्पेंडिंग करते रहना है ताकि गवर्नमेंट कॉर्पोरेट सेक्टर धीरे धीरे उस नो बेंचमार्क पे पहुंचे और uh, एक पॉजिटिव ऑप्टिमिज्म कॉर्पोरेट सेक्टर में डेवलप हो कि we should also resume, right. तो even in the I M F में, I am F जो है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है, आप ये बैलेंस ऑफ पेमेंट और ये सारी इकोनॉमिक क्राइसिस को you know handle करने के लिए इंस्टीट्यूशन जो आपको बनाया गया इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन, ये भी टाइम एंड अगेन आपको जो है इकोनॉमिक एडवाइसेस देती रही है। और इसका होता ना बहुत रिजर्विंग पॉलिसी रहता है कि कुछ ऐसा बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रावेगेंट आप इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं परस्यू करो। तो उन्होंने ये चीज़ इंडिया को रिकमेंड की है कि sustain growth need to need a kindle private investment may require that current public investment thrust be sustain at least half a decade. यानी कि उन्होंने ये बोला कि प्राइवेट uh, जो इन्वेस्टमेंट जो क्वाइट क्रूशियल है किसी भी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, लेकिन फॉर द इंडियन पर्सपेक्टिव जो है अभी जो है गवर्नमेंट को जो अगले पाँच सालों तक, पाँच छः सालों तक पब्लिक स्पेंडिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। और इसके क्रूशियल एस्पेक्ट एस्पेक्ट क्या, अगर आप जो पब्लिक स्पेंडिंग कर रहे हो तो कहाँ करना है, ये डोमेन आपका जो है क्लियर होना चाहिए गवर्नमेंट का। ऐसा तो नहीं है कि आप जो है you know daily consumption के लिए कर रहे हो, फ्रीबीज दे रहे हो, जैसे इलेक्शन में आप देखते हो बाइसिकल देने लगे, लोगों को फ्री में कंबल देने लग गए, या ऐसा कुछ होता ना कि वोट जीतने, इलेक्शन जीतने के लिए आप ऐसा कुछ जो इकोनॉमिक एक्टिविटी परस्यू कर रहे हो, तो ये इन जो फॉर्म ऑफ रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के फॉर्म में आता है, इनका कुछ जो है इकोनॉमी के अपलिफ्टमेंट के लिए असेसमेंट नहीं होता है। तो बेटर आपकी जो स्पेंडिंग है उसको ऐसा टारगेट करो कि जो प्रोडक्टिव एसेट में लगाओ, कि अगर आप स्पेंडिंग कर रहे हो तो एक सर्टेन टाइम पे इसका कुछ बेनिफिशियल इम्पैक्ट होगा और जो मल्टीप्लायर इफेक्ट कंट्री की इकोनॉमी को और बूस्टअप ही करेगा, राइट। तो गवर्नमेंट का एम्फेसिस होना चाहिए कि जो भी इन एस्पेक्ट पे ध्यान दे कि सबसे पहले राइट प्रोजेक्ट्स को जो है उनको फिगर आउट करना चाहिए कि इन प्रोजेक्ट्स पे हमें काम करना, ताकि एक प्रोडक्टिव एनहेंसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डअप हो सके। यानी कि जो स्पेंडिंग कर भी रहे हैं रोड, रेल, रेलवे नेटवर्क, जैसे एनआईपी का उन्होंने टारगेट सेट किया हंड्रेड लाख करोड़ का जो स्पेंडिंग है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन, पीएम गति शक्ति योजना और ऐसे बहुत सारे स्कीम्स जो हैं, राइट, ताकि कंट्री का इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्टअप हो और more and more economic activity हो सके, पॉजिटिव एटमॉस्फेयर बिल्डअप हो सके। तो गवर्नमेंट का एम्फेसिस इसी चीज़ पे होना चाहिए। और दूसरा जो है आ, कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी परस्यू होती है तो वो ऑल्दो सेंट्रल गवर्नमेंट प्लान करती है, लेकिन उसका इम्प्लीमेंटेशन जो है स्टेट गवर्नमेंट ही करती है। तो गवर्नमेंट जब फंड रिलीज कर रही है ना, तो एक टाइटरी फॉर्म में जो फंड रिलीज करा और स्टेट गवर्नमेंट को ये पैसा दे और स्टेट गवर्नमेंट को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दे कि आप उन प्रोजेक्ट्स को आइडेंटिफाई करो जो कि बेटर हैं। आपके हर स्टेट की अपनी एक नीड होती है, उन स्टेट प्रोजेक्ट्स की टारगेटिंग कर सके और तब जाके वो इन इन्वेस्टमेंट को उन प्रोजेक्ट्स पे लगाए, ताकि जो पैसा आप इन्वेस्ट कर रहे हो वो सही जगह पे लगे, सही अमाउंट में लगे और उनका जो है एक पॉजिटिव और एम्पलीफायर इफेक्ट क्रिएट हो, राइट। तो this is the required need जो है। बिसाइड्स अगर कंट्री uh, में इकोनॉमिक एक्टिविटी हो रही है, ग्रोथ हो रही है, तो इन्फ्लेशन भी होगा ही होगा साथ में। लेकिन इन्फ्लेशन जो है एक मार्जिनल लेवल पे होना बहुत ज़रूरी है, कंट्रोल वे में होना बहुत ज़रूरी है। जैसे आरबीआई ने टारगेटिंग की है फोर प्लस माइनस टू परसेंट, यानी कि maximum six percent and at a minimum two percent जो इन्फ्लेशन होना चाहिए। तो इन्फ्लेशन कंट्रोल करना भी बहुत ही ज़रूरी है गवर्नमेंट को कि जो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी हम परस्यू करें, ऐसा ना हो कि जिससे मार्केट में पैसा इन्फ्यूज़ तो कर रहे हैं, लिक्विडिटी बढ़ा रहे हैं, पर वो कहीं जो है इन्फ्लेशन को बढ़ाए, और इन्फ्लेशन को अगर बढ़ा देगा तो सोल ऑब्जेक्टिव है वो डिफीट हो जाएगा। यानी कि जो भी मतलब चीज़ों का दाम था आज सौ रुपये में खरीद के आप उसको मीट आउट कर पा रहे थे, इन्फ्लेशन होगा तो आपको एक सौ दस, एक सौ बीस रुपये जो है दे के सेम चीज़ों को खरीदना पड़ेगा। तो उससे क्या होगा, करेंसी की जो आपकी वैल्यू गिर जाती है, इकोनॉमी में उतनी जो है पॉजिटिव इम्प्लीकेशन नहीं होता है, राइट। तो सबसे जो you know crucial role है कि उनको जो है कंट्रोल करना। आप इन्फ्लेशन कंट्रोल कैसे होता है हम ये देखते हैं, राइट। एक तो डिमांड साइड पे आप कंट्रोल कर सकते हो, एक सप्लाई साइड पे कंट्रोल कर सकते हो। डिमांड साइड पे जो है आरबीआई लीडिंग रोल प्ले करता है। RBI central bank of India है, वो इंटरेस्ट रेट को अप और डाउन करता है, जिससे कि लिक्विडिटी का ऊपर नीचे होता है। अब इन्फ्लेशन कंट्रोल करने के लिए आरबीआई क्या करता है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ा देता है, राइट। इंटरेस्ट रेट बढ़ा देता है तो मार्केट में जो लोन है वो हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट पे मिलता है, लोगों जो है कम से कम पैसा विड्रॉ करते हैं और उनका कंजम्पशन लो हो जाता है, जिससे इन्फ्लेशन कंट्रोल होता है। लेकिन आरबीआई का भी एक लिमिटेड ही रोल है, वो एक सर्टेन स्टेज तक ही इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर सकती है। तो गवर्नमेंट को फिर सप्लाई साइड पे इंटरवीन करना रहता है। कोई भी इकोनॉमी एक बेसिक प्रिंसिपल पे फंक्शन करती है ना, डिमांड और सप्लाई का कर्व मेंटेन रहना चाहिए। कोई भी मिसमैच हुआ तो इकोनॉमिक एक्टिविटी सब स्लम्प हो जाती है। यानी कि किसी चीज़ की अगर सप्लाई बढ़ जाए, राइट, और ख़रीदने वाले कम हो तो उस चीज़ का दाम अपने आप गिर जाता है, वो भी सही नहीं है। और किसी चीज़ की अगर डिमांड बढ़ जाए और सप्लाई नहीं है तो उस चीज़ का दाम बढ़ जाता है, तो वो भी सही नहीं है कि जिस चीज़ को आप 100 में खरीदना चाहते हो तो उसको 104 में खरीदोगे। तो डिमांड और सप्लाई दोनों बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। और सप्लाई साइड आरबीआई तो नहीं, लेकिन गवर्नमेंट ही कंट्रोल कर सकती है ताकि मार्केट में रेगुलर अवेलेबिलिटी ऑफ फूड फ्यूड जो है इनकी अवेलेबिलिटी हो, ताकि कुछ भी फूड इन्फ्लेशन ना अराइज हो, लोगों को खाने के लिए हो, पेट्रोल डीजल का दाम कंट्रोल लेवल पे हो। तो गवर्नमेंट को स्टेप अप करने की ज़रूरत है एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस में। सबसे पहले सिर्फ गेहूं चावल पे उनको एम्फेसिस नहीं देना। आपने आपने देखा होगा कि गवर्नमेंट का एक हैवी बजट जो है ना एडिबल ऑयल्स को इंपोर्ट कराने में लग जाता है। हम जो मैक्सिमम एडिबल ऑयल जो है कंज्यूम करते हैं वो इंडोनेशिया, मलेशिया इन जैसी कंट्रीज़ के थ्रू जो है हम इंपोर्ट कराते हैं। तो अगर गवर्नमेंट प्रियोरिटाइज कर रही है कि ये सप्लाई साइड पे एग्रीकल्चर सेक्टर को जो हमें जो है बूस्टअप करना है, तो उसका एम्फेसिस एक हाई टाइम अपॉर्चुनिटी की एडिबल ऑयल्स पे जो है इंडिया अपनी इंपोर्ट डिपेंडेंसी कम करे और डोमेस्टिकली उनको प्रोड्यूस करे। और इसी परसुएंस में आपने देखा है कि national mission on edible oil जो है गवर्नमेंट रन कर रही है, जिसमें पाम ऑयल के जो है प्लांट्स को अभी ऐसे प्रोजेक्ट में वो लिया गया है कि डेवलप किया जाएगा ताकि इंडिया डोमेस्टिकली प्रोड्यूस करे। आप अंडमान निकोबार, साउथ के कुछ स्टेट्स में, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट में जो है इनका पाम ऑयल का प्रोडक्शन शुरू, मतलब उनकी प्लांटिंग शुरू की जाएगी। तो government need to emphasize on this कि हम इस चीज़ को टैप इन करें ताकि आरबीआई तो डिमांड साइड पे कंट्रोल कर ले और हम जो है सप्लाई साइड पे कर ले। तो ये दोनों का रोल क्वाइट इंपॉर्टेंट है, तभी जाके जो है फूड इन्फ्लेशन जैसी ऐसी बीमारी जो है मतलब जो कंट्रोल हो सकती है। तो इन दो क्रूशियल एस्पेक्ट पे गवर्नमेंट का एम्फेसिस बहुत होना बहुत ज़रूरी है ताकि एक राइट प्रोजेक्ट पे एम्फेसिस करे जो कि प्रोडक्टिविटी को बूस्टअप करे और दूसरा इन्फ्लेशन को एक कंट्रोल्ड मैनर में आ, रखना, और वो भी तभी पॉसिबल हो जो कि जबकि डिमांड और सप्लाई का कर्व जो है प्रॉपरली मेंटेन हो चुका है। And these are the areas that government needs to emphasize अगर वो पब्लिक इन्वेस्टमेंट जो है इंडिया में you know boost up करती है। तो दिस इज ऑल अबाउट. लेकिन एंड में जो है ना राइटर कुछ थॉट्स पॉन्डर देते हैं। उन्होंने डायरेक्टली नहीं बोला लेकिन सोचने के लिए छोड़ दिया कि आखिर गवर्नमेंट जो है छः सालों तक खुद आ, आ, मतलब पब्लिक इन्वेस्टमेंट को बूस्ट नहीं करती है और कॉर्पोरेट सेक्टर से एक्सपेक्ट करती है कि कॉर्पोरेट सेक्टर आगे आएगा, उसके पर्सन से उन्होंने कॉर्पोरेट टैक्सेस भी रिड्यूस किए लेकिन फिर भी क्यों नहीं हो रहा। तो क्या कुछ ऐसे फैक्टर्स हो सकते हैं जो इस पर उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगा के डाला, लेकिन मोर और less it is the you know reasonable reasons की इन्हीं की वजह से कुछ ऐसा कॉर्पोरेट सेक्टर में नेगेटिव सेंटीमेंट रहा है, राइट। तो the government may have inherited the sluggish private investment, it must reflect upon. Government को सोचने की बात है कि क्या उसके एक्शंस एडवर्सली इफेक्ट कर रहे हैं इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट को। अब टाइम एंड अगेन आजकल न्यूज़ में हमेशा सुनते हो ईडी की रेट पड़ रही है, right, income tax, right, CBI, CVC, CAG, इनकी हमेशा कुछ ना कुछ you know reports आते रहे और ग्राउंड कुछ अभी मिल नहीं रहा है, लेकिन you know regular rates की वजह से जो प्राइवेट सेक्टर में ना एक डर सा बैठा हुआ है कि it's better to you know stay inactive than pursue an activity that is subject to criticism. यानी कि आप कुछ भी कर रहे हो, कुछ भी करो, वो सब्जेक्ट टू क्रिटिसिज्म होगा ही। अब सही हो गलत हो ये तो बात की बात है, लेकिन आप पे जो है इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है तलवार लेके आपके गर्दन पे they will come up, right. और वो तो पाँच चार साल बाद पाँच साल बाद जो है आ, मतलब फिर पता चलेगा whether you are right और रॉन्ग। तो क्या गवर्नमेंट का ऐसा बिहेवियर जो रहा है इन एजेंसी का यूटिलाइजेशन, वो कहीं ना कहीं जो है गवर्नमेंट की कॉर्पोरेट एक्टिविटीज़ को लो करता है। दूसरा non for profit organise N G Os हुए, सिविल सोसाइटीज़ हुए, उन पर गवर्नमेंट का क्रैकडाउन आज के टाइम पे रिसेंटली काफ़ी बढ़ गया है, राइट right? तो एक तो मान लो चलो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के लिए आप लॉ रूल्स रेगुलेशंस बना रहे हो, लेकिन ऐसा इन्फोर्समेंट ये सारी एजेंसीज का यूटिलाइजेशन करके क्या एक फियरफुल फैक्टर, एक नेगेटिव परसेप्शन इकोनॉमी के लिए बना रहे हो, और क्या यही रिस्पॉन्सिबल है आपकी you know private sector के पेसिमिस्टिक बिहेवियर का कि वो आगे आके जो है इन्वेस्टमेंट में परस्यू नहीं कर रही है। तो राइटर is all about कि क्वेश्चन मार्क डाला हुआ है कि आप सोचो कि whether this is right और रॉन्ग, राइट। क्योंकि गवर्नमेंट तो फिगर आउट नहीं कर पाई है कि ऐसी एक्टिविटी परस्यू करने के बाद भी इकोनॉमी अभी जो है क्लूलेस ना, मतलब क्लूलेस रही है। आपने फाइनेंस मिनिस्टर को भी सुना होगा, it is an act of God की इकोनॉमी, इंडियन की इकोनॉमी जो है, Indian economy is growing down. तो this is all about this discussion, hope you liked it. तो we discuss in the whole article की कैसे जो है पब्लिक सेक्टर गवर्नमेंट जो चाहती है कि कॉरपोरेट सेक्टर जो है आगे आए और गवर्नमेंट इंडिया की इकोनॉमी में असिस्ट करे, अपना रोल प्ले करे, लेकिन besides all the legal measure, all the all the incentive measures, private sector अभी भी लीड फैक्टर में आगे नहीं है। और हिस्टोरिकली हमने देखा है कि गवर्नमेंट को क्या अंडरस्टैंडिंग, क्या लर्निंग लेनी चाहिए कि कैसे जो है ऐसे नेगेटिव सिनेरियोज में जब भी इकोनॉमिक एक्टिविटी लो हो तो पब्लिक इन्वेस्टमेंट को बूस्टअप करना चाहिए और करंट गवर्नमेंट को इससे लेसन लर्न करना होगा, राइट। और फर्दर जो है out of a nowhere private sector अचानक से तो इन्वेस्ट करना नहीं शुरू होगा, तो गवर्नमेंट को ये ध्यान में रखना होगा कि अगले पाँच साल हमें जो है पब्लिक इन्वेस्टमेंट को बूस्टअप करते रहना है और तब एक सर्टेन टाइम पीरियड पे जो है पॉजिटिव एटमॉस्फेयर का बिल्डअप होगा और प्राइवेट सेक्टर पर भी, भी जो है लीड रोल प्ले करेगा और कंट्री की हमारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो हमारी फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का हमारा जो ड्रीम है, अलॉन्ग विद जो है दैट की पर ईयर जो है हम वर्ल्ड की largest fastest growing economy with double digit growth बन पाएँ, जब तभी पॉसिबल होगा जब दोनों wheels of the Indian economy properly function करें। तो this is all about this article. अब आपका जो है मेंस आंसर राइटिंग प्रैक्टिस का जो आज आज का क्वेश्चन है, India socio economic development relies on mutual cooperation between public and private sector, substantiate. 200 word में आपको लिखना है। पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर का रोल म्यूचुअली कोऑपरेटिव है ताकि इंडिया की सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट में एक पॉजिटिव रोल प्ले कर सके। तो प्लीज़ राइट this answer, अच्छे से फ्रेमिंग कीजिए। Lot of content I have given, और भी आप बहुत सारी schemes like with PM Gati Shakti और नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन इसी आंसर में आप यूज़ कर सकते हो। तो this is all about today's session, hope you liked it. Do mention the comment section कि कैसा लगा आपको, whether you liked it और नॉट, और अगर अच्छा लगा तो do share with your rest of your friends ताकि हमारी रीच मैक्सिमम से मैक्सिमम और हम बेटर कंटेंट आपके पास लेके आ सकें। तो so till then, good luck, all the best and bye.